हमारी संस्कृति, हमारी पहचान, यज्ञ, योग, आयुर्वेद सदा रहे हमारे साथ। भारत के प्राचीन ग्रंथों एवं आधुनिक विज्ञान का दिव्य संगम, यज्ञ महिमा। भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
पहले आघारावाज्य भाग आहुति, चार घी की विशेष आहुति देंगे। पहली उत्तर दिशा में प्रदीप्त समिधा के ऊपर, दूसरी पश्चिम दिशा में प्रदीप्त समिधा के ऊपर। पश्चिम से पूर्व की ओर धारा बनाते हुए दो आहुति और दो आहुति वेदी के मध्य में, ऐसे चार विशेष घी की आहुति प्रदान करेंगे। ओम अग्नये स्वाहा। इदमग्नये इदन्न मम। ॐ सोमाय स्वाहा। इदं सोमाय इदन्न मम। ॐ प्रजापतये स्वाहा। इदं प्रजापतये इदन्न मम। ॐ इंद्राय स्वाहा। इदमिंद्राय इदन्न मम। यह आघारावाज्य भाग आहुति चार घी की विशेष आहुति प्रदान करने के पश्चात अब हम जड़ी बूटियां जो सामग्री रखी है उसके साथ साथ आहुति, पहले घी की आहुति दे देंगे। अकेले करते हैं तो पहले घी की दे दी और फिर सामग्री की, और दो या दो से अधिक लोग करते हैं तो जो पूर्वाभिमुख होकर के पश्चिम दिशा में जो यजमान बैठे हैं वो घी की आहुति देंगे और बाकी सभी लोग सामग्री की आहुति आप प्रदान कर सकते हैं। सामग्री को भी पकड़ने का एक ढंग होता है। मध्यमा, अनामिका और अंगुष्ठ, इन तीन उंगलियों के माध्यम से इस प्रकार से सामग्री को पकड़ते हैं। इस प्रकार से जब मंत्र से पूर्व ओम का उच्चारण करते तब ऐसे हाथ में लेते हैं और मंत्र के अंत में जब हम स्वाहा बोलते हैं तब इस प्रकार से आहुति प्रदान कर देते हैं। तो अब हम विशेष आहुतियां प्रदान करेंगे। ओम सूर्यो ज्योतिर्ज्योति सूर्य स्वाहा।
ॐ सूर्यो वर्चो ज्योतिर्वर्च स्वाहा। ॐ ज्योतिः सूर्य सूर्यो ज्योति स्वाहा। ॐ सजुर्देवेन सवित्रा सजुरुषसेन्द्रवत्या जुषाणः सूर्यो वेतु स्वाहा। इस प्रकार से यह हमने प्रातःकाल यज्ञ करते तो प्रातःकालीन यह चार विशेष मंत्र, सायंकाल को यज्ञ करते तो सायंकालीन विशेष चार आहुतियां। ओम अग्निर्ज्योतिर्ज्योतिरग्नि स्वाहा। ओम अग्निर्वर्चो ज्योतिर्वर्च स्वाहा। ओम। तीसरी आहुति मन ही मन उच्चारण करते हुए अग्निर्ज्योतिर्ज्योतिरग्नि भाग को मन ही मन उच्चारण करते हुए आहुति देते हैं। ओम स्वाहा। ओम सजुर्देवेन सवित्रा सजुरात्रेन्द्रवत्या जुषाणो अग्निर्वेतु स्वाहा। इस प्रकार यह सायंकालीन विशेष चार आहुति। इसी प्रकार उभयकालीन विशेष आहुतियां। ओम भूरग्नये प्राणाय स्वाहा। इदमग्नये प्राणाय इदन्न मम। ओम भुवर्वायवे पानाय स्वाहा। इदं वायवे पानाय इदन्न मम। ॐ स्वरादित्याय व्यानाय स्वाहा। इदमादित्याय व्यानाय इदन्न मम। ॐ भूर्भुवस्वरग्निवायवादितेभ्यः प्राणापानव्यानेभ्यः स्वाहा। इदमग्निवायवादितेभ्यः प्राणापानव्यानेभ्यः इदन्न मम। ॐ आपो ज्योतिरसोऽमृतं ब्रह्म भूर्भुवस्वरों स्वाहा। ॐ या मेधां देवगणः पितरश्चोपासते तया मामद्य मेधयाग्ने मेधाविनं कुरु स्वाहा। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव स्वाहा।
ॐ अग्ने नय सुपथाराये अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान् युयोध्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठान्ते नम उक्तिं विधेम स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। इस प्रकार से गुरु मंत्र, गायत्री मंत्र, मृत्युंजय मंत्र से विशेष आहुतियां हम प्रदान कर सकते हैं। वैसे आपो ज्योतिरसोमृतम से लेकर के हम जब अग्नि नय सुपथाराय पर्यंत आहुति देते, वहां तक में सोलह आहुति देवी जी की होती, उतनी हमें हर रोज देनी चाहिए। इससे अतिरिक्त हम जितना विशेष यज्ञ करना चाहिए, ये सब अलग विशेष मंत्र हैं। गुरु मंत्र, गायत्री मंत्र से लेकर के विश्वानी देव मंत्र आदि की विशेष आहुतियां हम दे सकते हैं। और उसके साथ साथ हम संपूर्ण परिवार के योग और क्षेम के लिए ओम स्तुता मया वरदा वेद माता प्रचोदयन्ता पावमानि द्विजानाम् आयुः प्राणं प्रजां पशुं कीर्तिं द्रविणं ब्रह्मवर्चसं मह्यं दत्त्वा व्रजत ब्रह्मलोकं स्वाहा।
इसी प्रकार से संपूर्ण राष्ट्र के योग और क्षेम के लिए ओम आ ब्रह्मन् ब्राह्मण ब्रह्मवर्चसी जायता मा राष्ट्रे राजन्यः शूर ईशव्योतिव्याधि महारथो जायता। दोग्धिर्धेनुर्वोढा नड्वानाशु सप्तिः पुरन्धिर्योषा जिष्णुरथेष्ठाः। सभेयो युवास्य यजमानस्य वीरो जायता। निकामे निकामेनः पर्जन्यो वर्षतु फलवत्यो न औषधयः पच्यन्ता। योगक्षेमो नः कल्पतां स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदन्न मम। ॐ राष्ट्राय स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदन्न मम। ॐ राष्ट्राय स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदन्न मम। अब हम स्विष्टकृत आहुति प्रदान करते हैं, अर्थात जो यह यज्ञ हवन अग्निहोत्र हमने संपन्न किया उसमें कोई न्यूनता रह गई, कोई अधिकता रह गई, कोई दोष हो गया, कोई भूल हो गई, तो क्षमा याचना की भावना के साथ देवी शक्तियों को, प्रभु को, ईश्वर को प्रार्थना करते हैं कि प्रभु ये हमारा सुइष्ट कृत हो, हमारा यह यज्ञ कल्याणकारी हो, शुभ हो। और इसमें विशेष रूप से गाय के घी की आहुति के साथ साथ मिष्ठान्न पदार्थ, मीठे पदार्थों की हम विशेष रूप से आहुति प्रदान करते हैं। लड्डू है, मोहन भोग आदि जो मिठाई बनती है, उस मिठाई आदि से या केवल गाय के घी से या गाय के घी के साथ मिठाई से हम इसमें विशेष स्विष्टकृत आहुति प्रदान करते हैं। तो आइए सभी लोग हाथ जोड़ते हुए पूरे श्रद्धा भाव के साथ अब हम स्विष्टकृत आहुति प्रदान करते हैं और इसके पश्चात प्राजापत्य आहुति मौन होकर के, अर्थात मन ही मन प्रजापतये ओम और स्वाहा बोलेंगे, मन ही मन प्रजापति बोलते हुए दूसरी आहुति हम प्रदान करेंगे। ॐ यदस्य कर्मणोत्यरिचं यद्वा न्यूनमिहाकरम् अग्निष्टत्स्विष्टकृद्विद्यात् सर्वं स्विष्टं सुहुतं करोतु मे। अग्नये स्विष्टकृते सुहुतहुते सर्वप्रायश्चित्ताहुतीनां कामानां समर्धयित्रे सर्वान्नः कामान् समर्धय स्वाहा। इदमग्नये स्विष्टकृते इदन्न मम। अब एक प्राजापत्य आहुति केवल गाय के घी की आहुति प्रदान करेंगे। ॐ स्वाहा। इदं प्रजापतये इदं मम। अब पूर्ण आहुति प्रदान करेंगे। गाय के घी की आहुति के साथ साथ अब सामग्री की भी आहुति प्रदान करेंगे। ॐ सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ॐ सर्वं वै पूर्णगं स्वाहा। ॐ सर्वं वै पूर्णगं स्वाहा। इस प्रकार से हमने यह हवन यजन संपन्न किया। हवन यज्ञ संपन्न करने के बाद अब हम विशेष रूप से संपूर्ण विश्व के राष्ट्र के मंगल की कामना करते हैं और अपने जीवन में ओज, तेज, बल, पराक्रम आदि की प्रभु से प्रार्थना और कामना करते हुए हम प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना कहते हैं प्रकृष्टेन अर्थना प्रार्थना, अर्थात जो हमारे मन के द्वारा प्रकृष्ट रूप से चाही जाने वाली चीज होती है, जो खाते पीते उठते बैठते सोते हर समय जो हमारे मन मस्तिष्क और हमारे कर्मों में रम जाती है चीज, उसको कहते हैं प्रार्थना। तो आइए इसी भाव के साथ युक्त होकर के हम संपूर्ण विश्व के मंगल की कामना करते हुए, प्रार्थना करते हुए यज्ञ को शांति पाठ की ओर आगे बढ़ाते हैं। ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। इसी को गान के रूप में अर्थ के भावना करते हुए, हे ईश सब सुखी हो, कोई न हो दुखारी, सब हो निरोग भगवन, धन धान्य के भंडारी।
सब भद्र भाव देखे, सन्मार्ग के पथिक हो। दुखिया न कोई होवे, सृष्टि में प्राण धारी। हे नाथ सब सुखी हो, कोई न हो दुखारी। सब हो निरोग भगवन, धन धान्य के भंडारी। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। त्वमेव सर्वं मम देव देव। ॐ शांति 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 ओम। इस प्रकार यह यज्ञ हवन अग्निहोत्र हमने संपन्न किया। वैसे यह हमने आज विशेष यज्ञ किया श्रेष्ठकृत आहुति से लेकर के उससे पूर्व में मेधा की कामना के लिए या मेधाम संपूर्ण दुरितों को दूर और सुख की प्राप्ति के लिए विश्वानी देव सुपथ के लिए अग्निनय सुफताराय संपूर्ण परिवार के योग और क्षेम के लिए स्तुतामया संपूर्ण राष्ट्र के योग और क्षेम के लिए आप ब्राह्मण ब्राह्मणों से लेकर के कई हमने इसमें विशेष आहुतियां प्रदान की। और देव यज्ञ अग्निहोत्र हम करते हैं तो उसमें सोलह मूल आहुति होती हैं और इन सोलह आहुतियों को प्रदान कर अंतिम में ओम सर्वम वै पूर्णम स्वाहा एक ही आहुति को तीन बार प्रदान करके और हम शांति ही शांति ही शांति तीन बार पाठ दोहराते हुए हम शांति पाठ करके इस यज्ञ को हम संपन्न कर सकते हैं। जो हम प्रार्थना, मंगल कामना या और भी बहुत सारी चीज़ें और कोई वेद, उपनिषद, दर्शन आदि, एक सूत्र, दो सूत्र, श्लोक, मंत्र आदि का स्वाध्याय भी हम जोड़ सकते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें स्वैच्छिक है कि हाँ आपके पास समय है, अनुकूलता है, आपकी रुचि है, आप करना चाहें तो यज्ञ के बाद प्रार्थना है, भजन है, या कोई वेद, उपनिषद, दर्शन आदि के कोई मंत्र, श्लोक, सूत्र आदि का थोड़ा सा पाठ है, स्वाध्याय, ये सारी चीजें भी करें तो और हमें विशेष लाभ होता है। लेकिन यह जो 16 आहुति करीब करीब 10 मिनट लगती है इस यज्ञ को करने के लिए, उतना यज्ञ, उतना हवन, उतना अग्निहोत्र हमें अनिवार्य रूप से अवश्य करना ही करना चाहिए। और उतना नहीं करने पर श्रीमद् भगवद गीता में कहा, यज्ञ शिष्टासीन संतो मुच्यन्ते सर्वकल विषय भुंजते तु त्वं पापा ये पचन्ति आत्मकारणा। अर्थात जो इतना यज्ञ करता है और उसके बाद जो भोजन को ग्रहण करता है वो सभी प्रकार के पापों से, दोषों से, दुखों से मुक्त हो जाता है। और बिना यजन से भोजन करने वाला व्यक्ति को पापी कहा और वो पाप का भोग करता है। यज्ञ शिष्टामृत भुजो यान्ति ब्रह्म सनातनम नायम लोको यज्ञस्य कुतो अन्य कुरु सत्तम। जो व्यक्ति इस यज्ञ को कर शेष बचे हुए अन्न का पान करते हैं वो सनातन ब्रह्म को प्राप्त करते हैं। और नायम लोको यज्ञ से कुतो अन्य कुरु सत्तम, जो यजन नहीं करते, हवन नहीं करते, अग्निहोत्र नहीं करते, उसके लिए तो यह लोक भी सुख करने होता है, परलोक की तो बात ही छोड़ दीजिए।
न जाने कितनों ने आहुतियां दी इन अमित्र रोगों के संतापों से, है वर्तमान भी आज दुखित, न पूछो भविष्य के प्रकोपों से। प्रत्युष पावनी होती जहां यज्ञानुष्ठान घर आंगन में, वहां मनुष्येतर सब झूमते शांति भरे सुख आनंद से। इदम हविर यातु धाना नदी फेन इमाम वहत, अर्थात जैसे नदी का जल जाग को बहा ले जाता है, वैसे ही यज्ञ में आहूत की हुई हवि सभी प्रकार के रोग, दोष, ताप, संतापों को वैसे ही बहा ले जाती है जैसे नदी जागों को।
जो यज्ञ के धूम से सोधे हुए पवन हैं, वे अच्छे राज्य के कराने वाले होकर रोग आदि दोषों का नाश करते हैं। और जो दुर्गंध आदि दोषों से भरे हुए अशुद्ध वायु हैं, वे सुखों का नाश करते हैं। इससे सब मनुष्यों को चाहिए कि अग्नि में होम द्वारा वायु की शुद्धि से अनेक प्रकार के सुखों को सिद्ध करे।
यज्ञ भारतीय संस्कृति का मूल है।
तो आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएं। पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएं एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा। भारतीय संस्कृति की अमूल्य विरासत यज्ञ की महिमा को जानने हेतु वैदिक चैनल पर प्रतिदिन प्रातः एवं सायं साढ़े ग्यारह बजे यज्ञ महिमा कार्यक्रम से जुड़ें। विशेष जानकारी हेतु संपर्क करें। मोबाइल नौ शून्य छह आठ पाँच छह पाँच तीन शून्य छह।